किसान वाई ओ नमस्का मैं पिन सिंग आप सभी वाईयों का आपके अपने चैनल एंडियन फार्मिंग जान में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ किसान वाई ओ आज हम बात करने वाले हैं मूं की एक बहुत ही ब्रहतिन ब्राइटी के बारे में जिसका नाम है यमया 421 यह किसानों के बीच में काफी popular ब्राइटी है इसका दाना हरे कलर का medium बोल चमकदार और आकरसक होता है इसकी फली भी काफी लंबी होती है और इसकी फली में दानों की संख्या की बात करें तो ज़्यादा शंख्या में दाने होते हैं और इसकी फलीयां पकने के बाद काले क कलर की हो जाती है इस ब्राइटी की सबसे अच्छी खासियत है कि यह एलो मोजेग बिमारी के लिए जबज़स संसील है यह एलो मोजेग काफी खतरनाव बिमारी होती है खास तोर पे मूम के लिए यदि मूम की फसल में एलो मोजेग बिमारी आ जाती है तो फसल पीली होकर के परबाद होने लगती है वहीं पैदावारी भी ज्यादा परभावित हो जाती है तो यह अबराइटी यह लो मोझन विमारी के लिए जबजा संसील है और पकने के बाद इसकी फलियां त्रिकती नहीं है यानि कि दाना जढ़ने समस्या देखने को नहीं मिलती है यमिया 421 की फसल 60-70 दिन का समय लेती है लगवग 2 महीने में या पक करके त्यार हो जाती है इसके बुआई की बात करें तो इसे आप 15 फरोरी से लेकर 15 अपरेल तक गर्मी में कर सकते हैं वहीं खरीफ में जून और जुलाई में इसकी बुआई कर सकते हैं तो दो सीजन के लिए या काफी अच्छी साबित होती है एक गिरिस मिनित के लिए और एक खरीफ के लिए तो दोनों समय में आप इस ब्राइटी को लगा सकते हैं और इसका पौधा मीडियम होता है फैलादार होता है पत्या भी चोड़ी होती है और फसल भी एक सार और आकर सक दिखती है इस ब्राइटी से प्रतियकड पैदावारी की बात करें तो पांच से लेकर छे कुंतल पैदावारी मूं की मिल जाती है उहीं अधिक्तम पैदावारी की बात करें तो आठ से लेकर दस कुंतल तक प्रतियकड अधिक्तम पैदावारी भी इस ब्राइटी से मिल सकती है इस ब्राइटी में दो सिचाई की जरूत पढ़ती है एक जब फसल आपकी 22-25 दिन की होती है उस समय आपको करनी है और एक सीचाई आपको करनी है जब फसल आपकी लगभग 40 से 45 दिन की होती है तो आप दो सीचाई करके भी MH421 मूं की फसल से बहुत अच्छी मूं की पदावारी ले सकते हैं इस ब्राइटी की बुआई करते समय आप फटलाइजर में DAP या NPK का इस्तेमाल कर सकते हैं और खड़ी फसल में बहुत जादा यूरिया की विजरुवत नहीं पड़ती है थोड़ी मातरा में भी यदि आप अपनी फसल को यूरिया देते हैं तो भी फसल की बहुत अच्छी पढ़वार होती है और फसल से बहुत अच्छी मूं की पदावारी भी मिलती है इस ब्राइटी को आप बीज की दुकान से खरीश सकते हैं बीच की दुकान पर नहीं मिलने की सिती में गूगल पर जाकर आप 421 मूं ब्राइटी सर्च करेंगे तो गूगल पर आपको बहुत सारी साइटे हैं जिस पर आपको यह बीच उपलब मिलेगा किसी विचोसनी साइट से आप जो है इस ब्राइटी को खरीश सकते हैं इस ब्राइटी की एक खासियात और है किसकी फलीयां जब पक जाती है तो तुट्ट्टी नहीं है यानि की दाना ज़ड़ने जी समस्या देखने को नहीं मिलती है इसकी फसल में पकाव जो है एक साथ एक समान देखने को मिलता है इस किस्म की बुआई आप पंजाब, हरियाडा, राजस्थान, गुजरात, उत्तर परदेश, बिहार और मद्य परदेश आधी प्रांतों में कर सकते हैं इस बुआई इसे आप उन सभी छेत्रों में कर सकते हैं जहां मूम की खेती सफलता पुर्व की जा सकती हो तो किसान वायों यदि आपको मूम की एक अच्छी बुआईटी की तलास है तो आप M.A. 421 को खरीद करके बुआई कर सकते हैं यह एक काफी नामी बुराइटी है और किसान इसकी पैदावारी से भी काफी संतुष्ट रहते हैं जादा तर किसान मूम की अच्छी पैदावारी के लिए इस बुराइटी का चुनाव करते हैं तो यदि आप भी मूं की खेती करना चाहते हैं, तो आप भी 421 बीच की बुआई अधिक मूं की पैदावारी के लिए कर सकते हैं, तो किसान वायो जानकारी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं, अगले वीडियो में एक नई जानकारी लेकर फिर्म लेंगे, तब तक के लि धन्यवाद